Hi everyone, कैसे आप सब? दोस्तो आज हमारी company law की पांच वी class है इन चार classes के अंदर मैंने आपको basic of company law पलस chapter number one आपको complete करा है जो मेरे तरीके से बने वे chapter है अगर कोई भी student हमारी classes buy करना चाता है तो नीचे link description में आपको मिल जाएंगे whatsapp link जिसपर आप click करके हमारे साथ directly contact कर सकते है और हमारी application से हमारी website से भी आप ले सकते है सारी detail नीचे दे रखी है classes की fees बहुत nominal है इतनी है इतनी guarantee ले सकता हूँ सबसे कम fees हमारी है और सबसे कम fees पे आपको जिस quality का पढ़ाया जा रहा है आप देख सकते हैं आप लही रहे class class की जो fees रहेगी लगबग पत्चिस सो तीन हजार और पैतिस सो के बीच में ही रहती है पत्चिस सो से पैतिस सो के बीच में रहती है अगर आप join करना चाहसे है तो join कर सकते है और भी classes है cost accounting है financial accounting इंका combo भी आपको मिल सकता है तीनों subject में पढ़ाता हूँ आपको intermediate level पर आईए वाप से आजाते company law मारा था SEMA Intergroup 1 का यह company law है जिसके अंदर जो कि यह classes applicable है June 2023 के लिए बट मेरी बात सुनिए यहाँ पर लिखा June 2023 है बट ऐसा नहीं है कि June जून 2023 के लिए अलग बनती है उसके अंदर कुछ amendments आती है कुछ चीज़े कर जाती है कुछ चीज़े नहीं आती है वो add on करना होता है बागे सब सेम होता है ऐसा नहीं है कि यहाँ पर आपको content पढ़ाया जा रहा है वो दिसमबर वालों के लिए applicable नहीं है अब आपको बता दो पिछले syllabus और syllabus में कुछ भी change नहीं मैंने आपसे पहले भी discuss करा था कि 100% copy कर दिया गया है company act तो company act है section तो section वो ही है बट तरीका change कर दिया कुछ chapter add on कर दिया बागे सब सेम है तो 2600 syllabus वाला भी देख सकता है इसको ऐसा नहीं है कि नहीं देख सकता अभी ये 5 lecture तो अराम से देख सकता है चलिए फिर आज़िए आज़ी ग्लास में अच्छा मैं एक च्छी बता दू आपको मैंने आपको अभी तक क्या कर चप्टर करा वर करा दिये चाहे 2016 syllabus हो चाहे 2022 syllabus हो देख सकता है चाहे जून अटाइम हो चाहे दिसंबर सब देख सकता है वो कोई problem नहीं है दर मैंने आपको दोस्तो पहला chapter अभी complete करा दिया है आज मैं आपको दूसरे chapter पढ़नाने जा रहा हूँ kinds of company तो first chapter हम नहीं कर चुके है and second chapter हम करने जा रहे है kinds of company आई यह एक पर देखते है second chapter स्टार्ट करते है बहुत ही प्यारा chapter है आपको अच्छे से बढ़ाया जाएगा बिल्कुल ही detail में बढ़ाते है मेरा purpose ही होता है log को detail में सिखाना एकदम सारे case low हम पढ़ चुके थे मैं आपको पहले ही बता है सारे case low को समझा समझा कर मैं आगे बढ़ाओं अब आज यह chapter number two में जिसका नाम है kinds of company kinds of company में देखा जाए तो हमने company को कितने भागों में बाटा एक, दो, तीन, चार, पांच, छे भागों बाट दिया तर पहला है on the basis of liability liability के बाटा on the basis of numbers of member के basis बाटा on the basis of control on the basis of listing of share होगा गलत दिया listing of share on the basis of government control और other types of company और कुछ other types of company में भी हमने यहाँ पर देखो company तो company है पर company के various types है यह company हो सकती है, यह company हो सकती है इस type की company है, इस type की company है तो वही हमने देखा कि इन basis के basis पर company को bifurcate करा है तो आईए देखते है liability के basis पर तीन भागों बाटा company limited by share company limited by guarantee unlimited company member के basis पर आपके पास दो बाट मबाटा private company, public company जो कि काफ़ी important और इसके अंदर changes भी आए है on the basis of control control के basis में holding company subsidiary company on the basis of listing of share listed company और unlistate company फिर government company में government control के अंदर government company, non government company and other types of company जिसके अंदर associate company, banking company, foreign company one person company, small company, sectionate company dormant company, producer company, investment company statutory company और inactive company तो लगबग लगबगँ हमें 11 तो यहाँ परने है 12, 13, 14, 15 12, 17, 18, 19 20, 21, 22 तो मतब 22 category में companies को बाटा है आईए एक एक करके इन सभी को समझने की इनका मतलब क्या है क्या इनकी विसेशता है और कैसे कैसे हमें को करना है सबसे पहले स्टार्ट करेंगे on the basis of liability liability के basis पे company को तीन भगवाँ बाटा है एक company limited by share, एक company limited by guarantee और एक company unlimited liability of a unlimited liability आईए company limited by share क्या कहता है section 2, section 21 a company having a liability of its member limited by the memorandum to the amount if unpaid on share respectively held by them is termed a company limited by share, such a company is commonly called a limited liability company a company liability is never limited, it is the liability of shareholder member of the company that is limited अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले आप यह समझेए दो तिन बाते समझीए वैसे तो आगे आएगा पर उसका utilize इस दर ज़े करा गया है सबसे पहले होता है member पॉन होते है member को ही दोस्तो shareholder कहते है तो जहाँ जहाँ पूरे company law में member लिखा है उसका मतब है shareholder मान लिजी आपने किसी company के share ख़ईदे आपने किसी company के share ख़ईदे है तो आप उस company के member हो ऐसे तो जहाँ जहाँ member word का use करा है shareholder मतब वो company का मालिक कुछ percentage of मालिक होगा आपने जितने share ख़ईदेंगे मान लो आपने किसी company के 1% share ख़ईदे तो 1% के आप उसके मालिकान अधिकार रखते है तो आप shareholder या फिन member कहलाओगे अच्छा director कौन होते है इसके बारे में सुन लो अब देखिए मालो reliance company के बहुत सारे shareholder है बहुत सारे member है member and share are one of the same thing reliance company के बहुत सारे shareholder है बहुत सारे मालिक है बहुत जोनों ने reliance company के share ख़ईदे है ऐसे Tata के भी बहुत सारे share ख़ईदे गए है बहुत सारे लोगों ने सभी उसके मालिक है अपने अपने हिसेदारी रखते है इतने सारे मालो reliance company के अगर एक करोड shareholder है तो उस एक करोड shareholder में क्या सभी लोग company चलाएंगे नहीं देखिए क्या करते है shareholder represent करते है अपने आपको shareholder elect करते है एक person को बेटाते है यह बहुत सारे person को बेटाते है जो उनके भ्यापर काम करते है company के लिए और company में profit का अन करके देते हैं और जो भी company profit कमाती है वो shareholder में बढ़ जाता है तो डारेक्टर इजर representative of shareholder डारेक्टर कोन होता है shareholder का रिपरजेंटेटिव मतलब shareholder जैसे की चुनाव होते है तो हम एक election होते है और हम एक चुनते है जो हमारे देश को चलाता है ऐसे ही company के अंदर shareholder क्या करते है इलक्ट करते है चुनते है किसी ऐसे person को जो उस company को चलाए उसको हम director कहते है तो director company का honor भी हो सकता है क्योंकि उसने director company का basically director company के honor नहीं होते बट मालो ऐसा director जिने company के बहुत सारे share खेज़े के वो honor भी बन गया और director भी बन गया वो company चला भी रहा है और company कमालिक भी है तो shareholder क्या करते है बहुत सारे जब किसी company के shareholder होते है जैसे मुके संबानी director के condition में आ सकते है अभी हाली में क्या है director up down होते रहते है मुझे इतना पता नहीं है हाली में क्या चल रहा है और change होता रहता है कभी director कभी chain में बन जाते है हम आत कर रहे है कि director कौन है डिरेक्टर वो person है जो shareholder के को represent करते है shareholder के लिए काम करते है shareholder के लिए company में काम करते है company को चलाते है और company का profit अंडेट करके shareholder में बाढ़ देते है यह होते है director तो director कोई honor नहीं होते पर मालो कोई ऐसा director जिसने company के share भी खर दे हुए है तो वो company का डिरेक्टर honor दोनों हो सकता है है ना possibility है मालो मैं किसी company का डिरेक्टर हूँ तो मैं honor new मैंने share खरीदा नहीं है company का तो मैं honor new best bank shareholder का representative हूँ जो आया हूँ company के अंदर company को चलाने और company का profit generator करके shareholder को बाटने but company का director अगर मालो company के share खरी लेता है तो वो director भी हो गया और shareholder भी हो गया तो डेरेक्टर और shareholder यह member पर फरक है member shareholder one of the same thing यह दोनों एक ही होते हैं जहां-जहां member लिखा है वो company के share खरीद चुका है वह company का मालिक है कही ना कहीं किस particular point पर और डेरेक्टर कौन होते है representative of the shareholder जो shareholder के लिए काम करते है company को चलाते है चलाने वाले company को क्यों sir क्योंकि sir लाखों जने कुरों जने company को नहीं चला सकते इतना सारे जने कि decision कौन कौन सुनेगा भाई यह कहेगा कोई ऐसे कहेगा इसलिए लोगों कम होने चाहिए कम लोग चलाने वाले होने चाहिए company को जिससे सभी का management सहीर है director और आपके पास shareholder या member में difference आपको बजल गया shareholder member one of the same thing and director are the different thing इसके बाद मैं को दो बाते और बतानी एक होता है memorandum of association एक होता है article of association article of association में क्या होता है company के rules and regulation लिखे होते है company इसके beyond जाके काम नहीं कर सकती article association में जो चीज लिखी होती है basically rules लिखे होते है company के अंदर total इतने shareholder होंगे या company के अंदर total आपके पास company के अंदर जो भी rules है related to any other thing HR policy, finance policy कोई भी related rules आगे जाकर हम डिटेल में पढ़ेंगे क्या उन कौन से rules होते है बड़ यहाँ पर मैं समझाने जा रहा हूँ कि article of association में company के rules and regulation होते है जो कि company उसके beyond जाके काम नहीं करती जबकि memorandum of association company के rules and regulation नहीं बताता वो बताता है close close का मतलब है कि company का नाम क्या है company का object क्या है company की total capital कितनी है authorized capital आगे जाकर इसके बारे में से कहेंगे authorized capital है ना company की authorized capital कितनी है total capital कितनी है यह छोटी छोटी बाते जो मैं आपको बता रहा हूँ यह आपने कहिना कहें 11-12 chapter में 11-12 class के अंदर पड़ी हुई है memorandum of association business study में पड़ा था आपने authorized capital share capital unpaid capital allotment of share यह company account में पड़ा था 12-12 class के account chapter में company का account chapter में सब पड़ा हुआ है आपने इसी बट फिर भी एक बार brief दे देते हैं जिन्नों नहीं पड़ा उनकी बात कर रहा हूँ जो मालोग कभी कोई टोटल capital कितनी है company क्योंसी वाली है limited liability वाली है unlimited liability वाली company कैसी है transferable है इसके share यह नहीं है तो यह सारी चीजे बताता है memorandum इसको भी हमें आगे जाकर इसको भी आगे जाकर पर यहाँ पर इंका यूज हो रहा है तो memorandum में मान लीजे authorized capital लिखी हुई है कि 10 करोड रुपे तो company 10 करोड से ज्यादा की capital नहीं लगा सकती उतना ही capital का fund raise कर सकती पब्लिक से उससे beyond जाकर भी हम काम नहीं कर सकती तो article of association होता है rules and regulation of the company जहां पर rules and regulation company के लिखे हुए है कि company क्या काम कर सकती है और क्या नहीं कर सकती और memorandum association में होता है 378 close जिस close में company की details वगरा होती है कि company का नाम objective क्या है company की capital authorized capital कितनी है total capital कितनी है यह सब चीजे होती है liability company की कैसी है यह सब चीजे होती है अब मैंने आपको यह सलिए पता है सब चीजे लिखे कंपनी की detail वगरा रहे है name company का object company का अद्देश है यह सब क्या है capital कितनी है company तो आई यह ज़र आप बात करते है समझने की गोज़ करते है कि company limited by share क्या होता है limited by share क्या होता है company limited by share क्या होता है where is my friend मान लीजे दोस्तों एक company है ABC limited मान लीजे दोस्तों एक company है ABC limited ABC limited एक company है जिसकी liability ज्यादा हो गई मान लों को 10 लाग रुपी के liability चुका नहीं है अपनी ठीक है company के दो member थे A and B company के दोस्तों दो member है A और B member मतलब 50% share company के A के पास है 50% B के पास है और कोई shareholder है नहीं company का यह member of the company हो गए company के दो member है A ने 5 लाग रुपी की capital लगाई थी business के अंदर और B ने A ने 5 लाग रुपी की capital लगा रहे किया और यह अपने business के अंदर pay कर चुका है 5 लाग की capital पे कर चुका है जितना इसको pay करना था share के बदले में उतना मतलब यह company के 50% share लेगा और company को पांच लाग रुपे करेगा और Mr. A ने पांच लाग पे कर भी रखे है company के बास पांच लाग Mr. A के आ गए है पांच लाग इसने भी पे करना था इसकी 50% share है बड़ इसने पे कितना करा पेबल था 5 लाग रुपे पर actual में इसने पे करा है 3 लाग रुपे तो मैं यहाँ जाना जाता हूँ इसका कितना अंपेड है अंपेड है 2 लाग रुपे बड़ सिंपल तरीके से मैं आपको समझानी को कर रहा हूँ कि अंपेड कितना है 2 लाग रुपे ठीक है ना इसको बोलता है अंपेड गापिटल मतब अभी भी इने 2 लाग रुपे और देने है चीक है अम माल लेते हैं कि कंपनी की लाबिल्टी है और कंपनी की असेट को बेज आ अस कंपनी बंद हो रही है तो कंपनी की जितनी भी सेट असको बेज कर क्या करा जाएगा लाबिल्टी को चुकाए जाएगा तो asset sale करके liability pay करी जाई है company की asset को सारी बेज दी और liability अभी भी बच गई सारी pay कर दी पर liability बच गई liability remaining बच गई 10 लाग रुपे company की सारी asset बेज कर इतनी liability बच गई 10 लाग रुपे बच गई pay करने के लिए बच गई yet to pay अब मुझे बताओ यह liability कैसे pay होगी company के सारी assets को बेज कर liability चुगाई गई और फिर भी 10 लाग की liability remaining रह गई अब यह liability कैसे pay होगी अब जो company के member है वो अपने पैसे लेकर आएंगे अब उन्हें देखा कि company के 5 लाग रोपड़े है एक है तो company के जो एक है 5 लाग रोपड़े है एसे लिया जाएगा और company के liability चुकाई जाएगी company के liability चुकाई जाएगी example को ध्यान से समझेंगे तो आपको concept automatically समझा जाएगा और जो भी law की language लिखे है वो automatically समझा जाएगा आपको पता है मैं लोग की language पर ज्यादा फूकस करता हूँ instead of normal language क्योंकि in case मैं आपको लोग पढ़ाना चाहता हूँ लोग बताना चाहता हूँ कि लोग कैसे पढ़ना चाहिए मैं बार बार यह कहता हूँ अपने classes के अंदर पांच लाग रुपे की ए ने पांच लाग रुपे पे करें ए से कहा गया वह यह 10 लाग की liability रिमेनिंग रह जाती है अब कंपणी के मेंबर ने ए ने जितना पैसा लगाया था अब बी10 लाग रुप से और साथ में वह भी लेका घर से ये ऑनलाग रुपे गternे थे हमारे ऑनना जो तुने 3 दू लाग रोँप देने थे यह मना撲 नहीं कह सकता ह wings हाँ यह यह नहीं सकता है YouTube कंपनी मायंड होकि अब उप हो क्यों हिए पांच लाग इसमने ऍवार को बीकी करने में है तो गंभात दिए चे ट्रक रिख तो अगर कंपनी करजा आएका तो वाटिए ना तो उसने 356 लाग रुपए पे ये unpaid capital मगवाई जाएगी और बोला जाएगा कि भाई ये दो लाख रुप भी लेकर आ घर से और liability चुगाई ने इस तरीके से liability पे कर दी जाएगी तो मान लीजे company के asset base का जितनी भी liability हम उसको चुगाते हैं और कुछ liability रुप बिढ़ा जाती है तो जो member होंगे वो अपनी share capital से जितना पैसा उन्होंने बिजनस में लगाया था उससे उनकी liability चुगाई चाहिए पर यहाँ पर case हो सकता है क्या case होता है पहला case case number one हो सकता है कि मान लो अगर liability 10 लाख रुपे की है और A और B की share capital 10 लाख रुपे है A और B की total share capital share capital का मतलब जो उन्होंने share ले थे उसके बदले में जो पैसा दिया था company को A ने 50% का हिस्सेदार ही रखता है तो A ने 5 लाख दियोंगे B भी 50% हिस्सेदार देता है B भी 5 लाख देगा तो 10 लाख रुपे है तो कोई बात नहीं liability pay off हो जाएगी है ना यह liability कौन सी liability है total liability नहीं remaining liability जब asset को बेच कर सारी liability चुकाई गई उसके बाद इतनी liability बच गई remaining वाली है यह और उसको कौन चुकाएगा फिर member of the company चुकाएंगे माली जे case to निकल कराता है case to यह ले आता है तो जो मारी remaining liability है वो 10 लाख रुपे है ए ने अपने 5 लाख रुपे पूरे करे बी ने तीन लाख रुपे जेते वो उसका यूटलाच कर लिया पर भी 2 लाख रुपे जो अनपेड है जो अनपेड है वो घर से लेकर आएगा 25 लाख दिए बी ने अपने बदले के भी 5 लाख दे दिया 2 लाख तो तीन लाख जो पहले से रखी थी company से वह company यूटलाइज कर लेगी और 2 लाख रुपे घर से लेकर आएगा जो उनपेड था जो इसको देना था company को वह पाछ लग इसने भी पेड पेड दिया दो नोग कितनी बारा लाख रुपे तो अब ये दो लाख रुपfa कोण लेकर आएगा अब कोई ने लेकर आएका ओनर जो कमपणी का मालिक जो कमपणी के मेंबर है व tej क्योंकि यहे क्योंकि गयए ने इतना पैसा देना थे कंपनी को उसने 50 परफिप्टी परसन तो देखा वह वाला मगद रहे हैं उसका परसनल पैसा घर से निकाल रहे हैं जब ऐसी कहानी आती है जब आप ऐसी कंपनी खोलते हैं जहांपर लाइबलिटी पे करने के लिए और को घर से पैसा नहीं देना हां जितना अगर किसी ओर्णर ने किसी मेंबर था अनपेड़ सेर था अनपेड़ क्यापिटल थी उसकी यहां इतना पैसा सो को देदा था पर उसने दिया गई थी उसे वो मगवाएंगे और तब भी अगर लाइवल्टी नहीं चुकाई गई तो उसका पैसा उनसे घर से नहीं मगवाएंगे मतलब पर्सनल प्रॉपटी बेज कर पैसा नहीं चुकाईंगे ए और भी कंपणी नहीं चुकाई एगर अपनी नहीं चुकाई तो मेंबर आपनी से और कैपिटल तक ही बीयर करेंगे जो में और उन्हान की चैर किलोगा उतना ही दोस्तों वह करेंगे उससे एंवाउत के लियुद नहीं कंपणी 2Net केंबर्स कंपणी केममनी के लिएबलिटी कंपणी के सीमित है कहां तक स्थार लेटे टोगा अपने घर से नहीं लेकर आएंगе डूसरी बात मान लेबिटी अगर कंपनी unlimited liability वाली होती तो unlimited liability का विसेस्था यह है कि members की liability unlimited है अगर इस case के अंदर unlimited liability वाली company होती तो यह 12 लाख रुपे में से जो share capital को pay करने के बाद भी तो दो लाख बच गया वो दो लाख रुपे दोस्तों वो दो liability company में दोस्तों members के जो share होते है वो share capital तक ही जो member की liability होगी वो share capital तक ही सीमित है अगर company की liability नहीं चुका पाए share capital का पैसा यूज कर लिया asset बेज कर पैसा यूज कर लिया तब भी company की कुछ liability रह गई तो फिर member अपने घर की professional property नहीं बेचेंगी honor जो होते है member shareholder वो एक ही है और unlimited liability वाली company के अंदर member को अपने घर की personal property बेच कर वो liability को चुकाना पड़ेगा क्योंकि आपकी जो company है वो unlimited liability company है तो अगर आप shareholder हो और आप किसी company में पैसा invest करोगे तो किस company में invest करना shareholder कह रहा हूँ sorry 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 अगर आप creditor हो आप किसी company को loan देना चाहते हो तो आप किस company को loan दोगे उस company को जो limited liability वाली है या उस company को unlimited liability वाली को देंगे क्यों क्यूंकि अगर company आप पैसा लगाना चाहते हो किसी company पे तो किस company पैसा लगाऊंगे सब्सक्राइब कर चुगा हो पैसा पर अगर कहीं बात आ जाए कि पैसा नहीं चुगा पाए तो फिर हमारे पास मताना आम अपनी घर की परसंट नहीं लगा था जितना पैसा मैंने लगा था जितना पैसा और अनलिमेटेट लाइटी मतलब जहाँ पर मेंबर की लाइटी लिमिटेड होती है वह लिमेटेड लाइटी वाले कंपनी होती है अगर कहीं company का नाम लिखाए न है इसके मेंबर की लिमेटेड है भस share- собир date भी उसका यूज कर ने के लिए उसकी घर के पाइप गाल नहीं उसकर और अगर company के जो 11 पम इसके लाएग साथ इतो यह क्या वाली कंपनी वही बेनेफिट है मेंबर उनर नाक्त गवाएंगे वह क्यों चींद मुलता हूं focus तो नहीं किसी कंपनी अवहां पर मुझे सब मिल जाता हूं यहां M.C.A. सर्वीस पर गए लग रहा है मुझे वो करना पड़ लग रहा है मेरे पास माउस भी है भाई यह देखो यहां मैं गया और यह कंपनी का लेल पी दिख रहा है आपको कंपनी और यहां पर क्लिक करा यहां कंपनी का नाम सेर्च कर लो कौन सी कंपनी है बता किस कंपनी का देखना चाहोगे आप गए आपने कंपनी का नाम सेर्च करा कीबोर्ड नहीं निकल रहा बताओ इमोजी कहां रखें हाँ चलो देखते है टाटा कमपनी का देखते है टाटा का ठीक है ना कोई भी का टाटा के हम नहीं कोई भी नई कमपनी उठा ली हमने और यह पुट करते हैं यहाँ पर ह-e-l-a-p-l-y मैं आपको बता रहा था है कि एक दिन ऐसा आएगा जब आपको यहाँ पर सारी बाते पता चल जाएगी और देखो पहला दिन आया आज कमपनी किस कैटेगरी की है कौन सी टाइप की कमपनी है कमपनी लिमिटेड वाई सेर नेखा तो जो भी हम पढ़ते है न वह अक्चुल में है यह वो नहीं है ग्यारवी बारवी क्लास की बिजनस टड़ी कि हमने पढ़ा और भूल जाओ भूलनना नहीं है यहाँ पर देखो कमपनी लिमिटेड वाई सेर का मतलब क्या हुआ लिमिटेड लाइबिलिटी कमपनी जहां पर मेंबर की लाइबिलटी अप तूशेर करेंग अब जाएगी अभी देखो non-government company भी आ रहा नहीं अबर अभी बताएंगे non-government company क्या है देखो यहां पर लिखा वा रहा है ना private तो तीनों चीज परेंगे अभी यह company liability के हिसाब से अगर liability के basis पर categorize करें तो limited liability है अगर government control के basis पर categorize करें तो non-government company है और अगर मैं number 100 member के basis पर करूं तो private company है देखें ना मैंने यही तो मेरे notes में दे रखा है दोस्तों यही तो दे रखा है अभी दर आओ अगर टाइप सो जाएंगे तो मैंने क्यों लिखा हुआ ऐसा है अगर मैं कह रहा हूं कि company की जो तो टाटा कंपनी जो वन एमजी करके आई है वो लिमेटर लाइबल्टी वाइसे रहे है अगर आप मेंबर के basis पर करोगे तो वो private company है अगर आप government अगर control के basis पर करते हो government control के वो non-government company है यह सारी आपको बहुत सारी data दे सकता हूं इसके अंदर बहुत सार आपको दिखाए भी सकते हैं क्यूंकि यह government site है तो समझ सकते हैं आप government site का क्या हाल होता है फिर मुझे mouse एक और दिखा देते हैं किसका देखना चाहोगे कर दिखते हैं न पितनी यह कंपनी है ते सारी था ज्रेना आउटर फूद प्राइवट लीमिट जो मेंट्रेट अंटरेंबन प्राइवट लीमिटर फ् Epis अर्विस प्राइवाट लिमिटर देखते हैं अ selbst लौ फ्राइवीट को Hessen मैं बस दो ही दिखाऊंगा जाद है नहीं वापसी कंसेप आएंगे ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ यार क्या तो क्या चीए इसको भाई को पांच मेंट देजिए बस एक और दिखा देता हूं मैं को बताना है आपको ना देको टाइम लगा रहे हैं तो कुछ ना कुछ तो सीख के जाए ना आप अपने आप से खुछ से भी देख सकते हैं यह जरूरी नहीं है कि मैं ही आपको दिखा हूं आप खुछ से भी दिखते हैं आज की टाइम पर इतनी कंपनी खुल चुकी है लिमिटेड आज आब एक बात तो आप खुल गए कि जहां जहां कम्पनी लिमिटेड वाई शेर लिखा है उसका मतलब क्या है उसका मतलब यह है एक की वो कंपनी कि member की liability limited है अगर सारी company के asset बेच कर liability चुगाई जाएगी तो member की capital यूज कर सकते हैं बस उनकी घर से personal property नहीं बेच सकते हैं unlimited liability वाली company आप खुलना ही बंद हो गई कोई पागल होगा जो इसको खोलेगा कि आप भी घर की personal property देगा अरे भाड में जाए जिसने हमें पैसे दिया हमें पैसे देने के लिए मालो आपने कुछ ऐसी कंपनी को पैसे दे दिया जो लिमिटेड लाइबिल्टी वाली company थी अब मैंबर काएंगे हमने थो ना बोला था चलो ताटा अब मताओ यहां पर तो मैंने आपको दो बाते कंपनी कौन से होगी a company having no limit on the liability of its member member की लाइबिल्टी में कोई भी लिमिट नहीं है कि member की लाइबिल्टी में कोई भी limit a company having no limit a company having no limit on the liability of its member is an unlimited company is an unlimited company तो जब member की liability में कोई भी limit नहीं हो member अपनी capital को use करके तब भी liability नहीं चुका पारे तो घर से लेकर आओ भीया पैसा घर बेज दो पूरा इसका जितनी asset and owner के नाम पे सब बेचो और company की liability चुका हो तो section 2 subsection 29 of the companies act 2013 this kind this kind of liability structure allow a company to form as an unlimited company thus in case of unlimited liability company the liability of each member extends to the whole amount of the company debt and liability तो अगर आप unlimited liability वाली company खोले उसका मतलब यह है कि उस member की उस company की तो liability है साथ में member की भी liability है जितनी company की लाविटी रहेगी personally भी परस्नली भी परकर हम बात करें आपकी limited company company limited बाइशेर का मतलब बहता है limited लाविटी कमणी section 2 subsection 31 क्या कहता है a company having a liability of its member limited member की लाविटी लिमिट मतलब कंपनी की नहीं कंपनी की लाविटी हमेशान लिमिटे रहती है अगर लाविटी चुकाओ नहीं है तो company की सारी property बीक्ppen की आपके limited company लाविटे वाली हो चयान लिमिटे लाविटी यह दो समझमाइब अगर यहां पर लिखा है कि limited लाविटी company अगर लिखा है कि कंपनी की लाविटी लिमिटेड नह यहां पर बात हुँरिए members की लाविटी के ऐभ bı़ कंपनी के मेंबर्स की लाइवलिटी लिमिटे नाट कंपनी चीक है ना तू दी अमाउंट इफ एनी अनपेड सेयर आया समझ में अनपेड सेयर अनपेड सेयर वह दो लाख रुपए जो बीस्टर भी ने पे करने थे उतना लाना पड़ेगा उसको पैसा भाई वो तो दे रिस्पेक्ट कंपनी की लाइवलिटी कभी लिमिटेड नहीं होती कंपनी की लाइवलिटी कभी लिमिटेड नहीं होती कंपनी की लाइवलिटेड है किसी भी टाप की कंपनी मेंबर्स की लिमिटेड लाइवलिटी है या मेंबर्स की लिमिटेड लाइवलिटी कंपनी लाइवलिटी कंप अब जो अगला पॉइंट है पॉइंट है कमपनी limited लिम्टेट वाई गारंट एक वाई कंपनी लिम्टेट ऑई गैरंटी क्या है इसके बारे में देखते हैं यहां पर पक की गैरेंटी की बात हो रही तो को गैरेंटर होका आईए एक्जामपल के साथ समझने की कोज़ करते हैं कि क्या था देखें सिमिलरी केस लेता है कि मालो एबी लिमिटेड एक कमपनी है और उसके दो मेंबर है दोनोंने पाँ पाँग लाग के क्यापिटल लगा रही है दोनों पुल्ली पेड़ पीड़ कर दिया अन्पेड किसी की भी नहीं है अब इसके बाद क्या होता है अब कहा रहा है कि देखें सब ऐसा है अब ये company इन्होंने मनाई limited by guarantee अब क्या होता है A और B क्याते है अगर company की liability नहीं चुकाई जारी अगर liability फुल भी पेल नहीं हो रही liability remaining रह जारी है तो उस liability को pay करने के लिए हमें क्या करना होगा मेरा member कह रहे है कि हमारा पैसे यूज कर लेना अगर company की wind up के time पर ये सारी खेल होता है wind up के time पर जब तक company बंद नहीं होती तब तब तो कुछ भी नहीं करना हैंगा wind up के time पर सारा चीज़े देखी जाती है मान लो आज company बंद हो रही है तो जितनी भी assets है उनको बेचकर company की liability चुकाई जाएगी अब जितनी best set बेचकर company की liability चुका नहीं थी पर चुका नहीं पाए कुछ liability remaining देख गई मान लो वो liability रह गई तो 12,00,00 रुपे की remaining उसके बाद हमने क्या सिखा ये 12,00,00 की liability कौन पे करेगा A और B पे करेंगे अपनी अपनी capital से limited liability company में हमने ये सिखा कि अगर मेरी capital और दूसरे member की capital को use करने के बाद भी अगर liability नहीं चुका गई तो मैं ये guarantee दे रहा हूँ मैं कुछ लमसा ममाउंट रख रहा हूँ 10,00,00 रुपे 10,00,00 तक की और मैं guarantee देता हूँ इतना मैं चुका दूँगा मतलब A ने guarantee दे कि भाई 10,00,00 रुप मेरी guarantee है इतना मैं pay कर दूँगा अगर company के liability नहीं चुका पाए हमारा पैसा यूज करने के वाद भी share capital यूज करने के वाद भी तब भी पैसा नहीं चुका रहा हूँ तो up to 10,00,00 की guarantee दे रहा हूँ पांच लाग पांच लाग तो capital यूज कर लो दस लाग तो capital का यूज कर लिया अब कितनी बच गई तो इसने कितनी तक मैं pay कर दूँगा 10,00,00 तो इसने भी तक तो ए ने guarantee दी कि भाई मैं 10,00,00 कंपनी की चुका दूँगा अगर हमारा पैसा यूज कर लो कंपनी कैसे बेचने के बाद भी तब भी नहीं चुका पाई तो 10,00,00 तो भी दे देगा और अब भी 10,00,00 रहे गया तो इसका क्या करूंगा यह फिर better हो जागा उन लोगों का जिन्नों हमें पैसा दिया था गैरंटी का मतलब है कि जो member of the part member of the company है वो अलग से गैरंटी दे रहे है कि हमारा पैसा यूट्लाइस करने के बाद अगर अगर कंपनी की लाविटी नहीं चुका पारे तो अप टूद एक लंब सम अमांट ऐसा नहीं कि सारा चुकाईंगे हम कंपनी का सारी लाविटी हम प चुका पाए हमारा पैसा उसको बेचकर जितना पैसा आएगा वह तक चुका दीजेगा लैंड तक की गैरंटी दे रहा हूं उसके बाद मैं परसनल परपटी नहीं दूँगा लैंट तक है तो कंपनी लिमिटेड वाई गैरंटी सब्सक्राइब क्या होता है कंपनी की लिएग लिमिटेड यहां पर क्या कह रहा है तुद अमांट तू दिए कंपनी के मेंबर क्या करते कुछ पॉइंट तक कंट्रिब्यूट कर देते हैं कि हां में इतनी गैरंटी दे रहा हूं कि 10 लाख रहा हूं में तरफ से गारंटी है कि अगर 10 लाग तक कि लावर्टी मैं चुका दूँगा। 10 लाग वी ने भी गारंटी दे दिए और बीने का शलो मिरी एसेट देल हो तो यह जो गारंटी दे रहे हैं मेंबर यह एसेट समानी जाती है क्योंकि कंपनी को क्या इस अपनी के लिए पनी प्रक्र। जाती है और वाइंड आप होती है अपनी तो इसका यूटलाइजेशन करके हम पैसा ले लेते हैं और यहां पर यहां पर एक लाइन लिखिए क्याता है अगर मान लो वो कंपनी का मेंबर नहीं रहा मान लेते हैं आपने गैरंटी दी वाप कंपनी के मेंबर आप आप नहीं हो ओनर नहीं हो कंपनी आपकी गैरंटी एक साल तक जस दिन आपने मेंबर सिफ छोड़ी उस दिन से एक साल तक आपके गैरंटी रहेगी उसके आपकी खत्म हो जाएगी फिर आप कोई गएंटर नहीं हो कंपनी के मतलब आपने आज अगर मेंबर से छोड़ दी उसके बाद एक साल तक आपके छोड़ने के एक साल तक मानी जाएगी उस बीच में अगर कंपनी के लिए भी तो आप यह नहीं कह सकते कि मैं तो मैं गारंटी कि इस बात की ना एक साल तक गैरंटी तब भी आपकी रही हो यह इस समझतम आगया है अगही बहुत just लगवग मैंने आपर लगा दिया आपके 40-40 मिनट सिर्फ इतने तीन कौनजा को समझाने में एक ही बार होता है जब आप रिवीजन करेंगे तो यह चीज़े बहुत डिटेल में नहीं होती फिर आपके जटके में हो जाती है फिर 5 मिनट में खतम हो जाती है तीन हो ठीक है मैं नहीं लिखाए यह लॉम है पब्लिक कंपनी 12345678 पर आपको लगेगा इतना बड़ा जो लिखावा है यह चुटकियों में याद करवा दूगा आपको मैं बहुत ज्यादा बड़ा नहीं पांच मुने मैं आपको याद करवा दूगा में चीज़े ठीक है तो आपसकी हुआ को कोई कंपनी को न समझात ऐसे समझाбы हो ओं में एक एक कंपनी कंपनी के ऐखेल से ज्यादा के सेयर होल्ड कर रखें ए, प्राइवेट लिमेटेड ने, बी, कम्पनी के 50% से, जादा के सेर होल्ड कर रख है, 50% के जादा के सेर होल्ड कर रख है, तो मुझे बताओ, अब सारी कंट्रोलिंग कहां पर आ गई? माल लीजिए, आप किसी कमपनी के 50% मालिका ना धिकार है, और मेरे पर 50% सेर है, तो आपका और मेरा same same share है इसका मतलब यह हुआ कि भाई मेरा जो decision है वो तब तक पूरा नहीं होगा जब तक आउस पर agree नहीं हो जाओ आप जो decision लोगा वो तब तक पूरा जब तक मैं नहीं हो जाओ देखे जहां पर majority ज़ादा आती है वो चीज़ ज़ादा माने जाती है तो यहां 51 और 49 का basic rule क्या होता है भाई मैंने कोई कहा कि यह 10 लाग की investment करनी चीए मेरी और आपकी company है हम दोनों ने मिलकर एक company खोली है और आपके उसके share है 51% और मेरे 49 है आपने कहा कि इधर liability इधर ना investment करना चीए हमें 10 लाग रुपे का मैंने का नहीं नहीं इंवेस्टमेंट नहीं करना चीए तो आपके क्योंकि ज़्यादा share है मेरे से majority आपके पास ज़्यादा है तो वो जीदता है इसलिए जहां पर ज़्यादा majority होती है वो सरकार जीद जाती है यह होता है रहाएसे आपने election लड़े किसी एक party के 49 seat आई और किसी की 51 आई तो फिर उस सरकार बन जाएगी उसकी तो यह होता है जहां ज़्यादा majority होती है वहाँ पर ही similar के जैसे election के अंदर होता है वैसे यहाँ पर भी होता है तो किसी company के अंदर कोई भी decision लिया जाता है जहां पर majority जाता होगी वह माना जाएगा माला हमारे पास 20 member है हमने एक decision लिया कि यार मैंने कहा कि यार यहाँ पर 10 लाख रुपी का invest करना चाहिए आपने कहा नहीं करना चाहिए कुछ लोग आपकी favor माई कुछ लोग मेरे पर मैं तो जहां पर majority जादा होगी वह decision लिया जाएगा माला आपकी favor में 51% के जने आपकी favor में आ गए और मेरे 49 रहे तो वह decision लिया जाएगा आपने मना करता नहीं लग तो भी नहीं होगी वहाँ जहां पर majority जादा होती है वहाँ पर उस party का control रहता है similarly माली जे ए लिमिटेड है तो ए लिमिटेड ने बी कमपनी के 51% मतब 50% से जादा share कर लिए तो अब ए लिमिटेड कमपनी का पूरा control किसके पास है बी के पास मतब ए लिमिटेड अब जो कहेगा बी को चुक्चा मानना होगा क्योंकि सबसे जादा अजरोटी किसके पास है ए कमपनी के पास तो ए कमपनी क्या बन गई holding company बन गई बी की तो ए कमपनी बी की holding company बन गई ए ने बी को hold कर लिया तो ए इजा parent company ए क्या बन गई या parent company बन गई और बी is a subsidiary company क्या बन गई भी subsidiary company तो अगर मेरी company ने आपकी company के 50 से ज़्यादा share खरीद लिए है तो मेरी company क्या बन गई holding company और आपकी बन गई subsidiary company मेरी parent company हो गई ठीक है जी यह हमका concept है holding company और subsidiary company के छोटे-छोटे जली हो जाएंगे section 246 के कहता है holding company is a company that on more than half of the another company stock stock का मतलब हो गया इता share adventure यह सब stock की meaning आगे जाकर बताऊंगा stock के अंदर बहुत सारी चीज़े कवर उती है अभी के लिए मानो share तो अगर किसी company ने दूसरी company के आदे से ज्यादा share खरी लिए है तो फिर वो company holding company बन जाएगी और उसको हम क्या कहेंगे holding company has all honesty right and duty over it subsidiaries मतलब जिस company के share खरी देते वो तो बन गई subsidiary company और holding company के सारे अधिकार आ जाते हैं अब सारे decision holding company लेगी क्योंकि उसके बाद majority share और जहां majority होगा जीतेगा वही यह concept है जबकि subsidiary company क्या कहता है subsidiary company बन गई अगर किसी और company के 50% से ज्यादा खरी लिए मैंने आगर आपकी company के 50% से ज्यादा खरी दे तो मैं holding बन गया तो आप क्या कहोगे कि आप की जवानी है वो क्या होगे कि हाँ हमारी company ने हमारी company के share 50 से ज्यादा किसी और company ने ले लिए तो वह हमारी holding बन गई और हम subsidy बन गए उसके ऐसा बोलोगे अपोजित है वाइसा वर्स इन्वर्स रिलेशन से तो वही वाली बात है और अधिर हैंड यहां पर ज्यादा मैज्योर्टी उसके जीत है तो सब्सेटी कंपनी के सारे 50 से ज्यादा सेर किसे बहुत कम माईने में लेगी मेजरी डिसेजन कौन लेगी रोसीं कम тебя अपको पता है एक इसना को वहारा बेचने होते हैं तो इसको डिस्ट कराना होता है उसको डिस्ट रेक्षेंज कहां पर Antes डिश्टी की मैडम ने mirrors पढ़ाया था कि हमारे पास बहुत सारे stock exchange होता है, इसमें एक दो stock exchange famous बताए है, Bombay Stock Exchange और National Stock Exchange, BSC और NSC, Bombay Stock Exchange और National Stock Exchange, तो ये दो stock exchange हमें बताए है, जहाँ पर share की dealing होती है, आज भी इतना ही है, है तो बहुत सारे, पर बागी सारे काम बंद हो गए, share में dealing अब यही दो करते हैं, बागी चलते हैं, बंद बिचने की नाशनल स्टॉक एक्षेंज तो जब अपनी कंपनी कंपनी को इस्टॉक एक्सजेंज में रजिस्टर करा लेते हो तो फिर आपकी कंपनी कंपनी लिस्टेट कंपनी मन जाती है मतलब कोई भी कमपनी जब हम स्टॉक एक्सचेंज में रजिस्टर करा लेते हैं आप अब करने का मतलब यह होगा कि आप मेरी कंपनी को रजिस्टर कर लो मैं भी अब से शेयर बचना चालू करूंगा तो वह लिस्टेड कंपनी होगी क्योंकि वह वोई share बेच सकते है जो as छुज होती है जह सटोंक एक्षेंज है विसमें बेस्टेंच होदी मतलड है अगर कोई कम्पनी अपने को आपको रजिस्टर कर आ अई स्कूल रिचुरालेका उसान इस विस्टेट कहा जाता देश लेस्टेट कहा जाता है तो वह इसके बाद ही जाकर वो share issue करके fund raise कर सकती है और अगर किसी company ने stock exchange में register नहीं कराया तो फिर वो non-listed company बन गई वो share issue नहीं कर सकती तो share issue करने के लिए आपको पहले stock exchange में register कराना होगा register कराने का मतब list कराना होगा तो यहाँ पर आगया listed company और unlisted company listed company as a company which has any office security list list मतब registered है कहाँ पर any stock exchange on any recognized stock exchange Bombay या national unlisted company वो company है जिसके कोई भी share security का मतब विदर क्या हो गया share adventure bonds कुछ भी अगर आप issue करना चाहते है market में उससे fund raise करना चाहते है तो आपको stock exchange में उन share को या उन venture को या अपने आपको register कराना होगा उसको listed का अगा तो सरल भासा में एक कहेंगे कि अगर कोई company stock exchange के अंदर registered होती है तो वो हमारे listed company होती है पर अगर कोई company stock exchange में registered नहीं है तो फिर वो unlisted company मानी जाएगी simple on the basis of control अब ये भी देखिए ये क्या रहा है as per section 2 देखिए नन जोर्मन कंपनी क्या होती है जिसका इड़र देखिए नन जोर्मन कंपनी के अपारे में دेखिए नोर्मन कंपनी means a company in which is not having any payday share capital of the government company किसी भी government company के अगर payday share capital नहीं है मेरी company है अब मेरी company में government के चाहे वो state government हो चाहे वो central government है ना state government के कुछ पैसा मेरी company में लगा है ना central government का पैसा मेरी company के अंदर लगा है तो फिर मेरी non government company हुई मतलब ऐसी company जहां पर state government और central government का पैसा लगा हो control हो वहाँ पर central ने और state ने पैसा लगा रखा हो या तो सिफ सेंटल ने लगा रखाओ फैसा या फिर सिफ स्टेट गौर्वर्मेंट ने लगा रखाओ तो फिर वो क्या बनती है गौर्रम्मेंट कंपनी बन जाती है दुखे ऐस पर सेक्षेन 2, 50, 45 और प्र कंपनी जाग दोजाते रहा क्या बोल रहा है पड़ा सिंपल सा वही मतना बोल रहा है यार होल्टिंग वाली का नहीं है मालनी जए अगर आपकी कंपनी के अंदर गौर्णमेंट ने आपके 51% सेर ख़िल लिए हो जाएगी और दिक्कात आएगी क्योंकि वही कंपनी ले पाएगी जिसके मेजॉर्टी सेर होंगे और मेजुर्टी यह होगा कि एक के 49 दूसरे के 51 अगर गौर्णमेंट ने गौर्णमेंट को होती है या पर सेंटल और स्टेट तो अगर आपकी कंपनी ने स्टेट के पास है या आपकी कंपनी के 51 पर सेंटल गौर्णमेंट के पास है या ऐसा भी हो सकता है कि आपकी कंपनी के दुकर को बता रहा हूं आपकी कंपनी के 25 पर सेंटल के पास है तब भी वह गौर्णमेंट कंपनी आपकी मानी जाएगी आपकी कंपनी है उसमें 51 पर सेंटल ग सेंटल के हैं और कुछ से स्टेट के हैं और दोनों मिलाकर क्या वन हो रहे हैं तब भी और चीज़ बताता हूं आपको मैं बहुत अच्छी चीज़ हो क्या मालो एक गौवर्मेंट कमपनी है अब इस गौवर्मेंट कमपनी ने ए लिमिटेड के सेर खरी लिए इन दोनों ने मिलकर ए लिमिटेड के अगर यह गौवर्मेंट कमपनी जिसमें 51% सेर एक खर लिए अगर एक सबसेडिरी बन गई भी नहीं बन गई बताओ एक सबसेडिरी कमपनी बन गई हमने यह पढ़ाता अगर कोई कंपनी दूसरे कंपनी के 50% सेर खर खर लिए तो यह बन जाएगी और यह होल्डिंग बन जाएगी अब मिरी बास समझाएगा अब इस ए लिमिटेड ने बी लिमिटेड के सेर खर लिए इतने परसं 51% अब यह वाली कौन बन जाएगी यह बन जाएगी holding company और यह बन जाएगी subsidiary company तो वह क्या रहा है अब मुझे बताओ government company ने इसके 51% share खरीदे तो यह subsidiary होगी तो यह भी government बन गई और अगर इसने फिर इसके खरीदे तो यह भी government बनेगी नहीं बनेगी क्योंकि यह भी गण गई देखो indirectly हुआ क्या बेसिकली central government ने प्रस लगाए इस वाली company में उसमें लगाए और central government का सारा decision चलता इस पर क्योंकि 51% शार इसके है तो central state government का भारत सरकार का decision इस पर चले का सारा बारत सरकार ने decision दिया होगा कि इसको खरीदो तो अगर किसी government company के subsidiary company ने किसी government company की subsidiary company ने आगे किसी company के 50% शेयर खरीदे तो वह भी government company मानी जाएगी यह समझाना चाहरा करना भले ही directly पैसा नहीं लगाया central government state government में बी लिमिटेट में पहले ए लिमिटेट के शेयर खरीदे 50% अब मैं आपको बता है जिस company ने 50% शेयर खर लिए मतब government ने central government और state government मालो state ने पूरे के पूरे लिमिटेट के 50% शेयर खरीदे तो अब सारा control किसका है state government का उस company के अंदर तो अब बी लिमिटेट भी government company माने जाएगी तो concept यह किसी भी government company की subsidiary company होती है वह भी government ही होई किसी government company के अंदर माल ली जाएगी और अगर माल लो 51% नहीं खरीद पाई 49 नहीं रहे गए तो फिर को government company नहीं है फिर और प्राइवेट और तो माल लो अगर मेरी company है मेरी company के 51% share मेरे है और 49 government के है तो मेरी company अब भी private limited है और में नहीं माने जाएगी मेरा control है मेरी company के अंदर क्या होन तो मेरी पर यह तो चले तो यह होगी government और यह हो गई यहां पर लिखाए includes a company which is subsidiary company of such government company अगर subsidiary company ने खरीदा है किसी दूसरी company के वह subsidiary government company किसी है government company की तो अगर subsidiary company है कोई और वह subsidiary company किसी government company के और उस subsidiary company ने किसी दूसरी के company के से खरीदे क्या उन परसंट तो फिर वह भी government मान ली जाएगी चलिए तो यहां पर यह particular point हमने खतम करा अब हमारी जो नेस किलास होने वाली है दोस्तों उसके अंदर बागी point करेंगे अभी सब छोड़ चोटे है other types of company के अंदर देखिए banking company जो है हमारे final level पढ़ेंगे अभी नहीं हमें पढ़ना तो इसलिए मैंने इसको छोड़ दिया है कि हम पढ़ेंगे detail में final level पर इसके बाद one person company इसका अगला chapter में पढ़ाऊंगा आगे चैप्टर जाकर तो वह भी हम अलग महाँ पढ़ेंगे अभी के लिए तो बस यहां बोल दिया small company में पढ़ाना है section 8 company आगे जाकर discuss करेंगे यहां बचोड़ दिया तो कुछ ऐसी companies है इसे इनको आगे तो यह सारी चीज़े हम नेस किलास में cover करेंगे और नेस किलास में यहाला चैप्टर कम्रीट हो जाएगा नेस किलास में हम पहले सबसे पहले पढ़ेंगे private company और public company जो उसमें बहुत टाइम लगने वाला है उसके बाद चुड़ चुड़ पॉइंट डिसकस कर लेंगे सबसे इंपॉर्टन पार त शेयर करें अपने दोस्तों के साथ बाइबाय अफटर आइस जेए